बच्चो कनेक्टेड में आपका स्वागत है बच्चो आज हम पढ़ेंगे पार्ट बसेरा उचाई पर इस पार्ट में हम यहाँ निनम लिखित चीज़े सीखेंगे पहला कहानी एक यात्री की दूसरा कैसे की तयारी तीसरा थंडा रेगिस्तान चोथा दुनिया की चोटी पर लोगों का बसेरा पाच्वा चांगपा छट्वा श्रीनगर की और सात्वा वापसी का समय कहानी एक यात्री की मैं हूँ गवरो जानी और यह है लोनर मेरी सबसे बढ़िया साथी मेरी मोटरिसाइकल अंग्रेजी में लोनर का अर्थ होता है अकेला रहने वाला वैसे तो मेरी मोटरिसाइकल अकेली नहीं है उसके साथ मैं हूँ हर दम हम दोनों ही मुंबई की भीट भाड शोरगुल वाली गलियों और उची-उची इमारतों से निकलने का मौका ढूनते रहते थे चौक था आज मैं तुम्हें एक अद्भूत कहानी के बारे में सुनाता हूँ हमने दुनिया के सबसे उचे रास्तों पर मोटरिसाइकल यात्रा की थी कैसे की तयारी मेरी यात्रा लगबग दो महीने की थी कि इतने दिनों के लिए सामान ले जाना था वह मोटरिसाइकल पर लदकर मैंने पहुत सोच समझ कर जरूरत का सामान इकटा किया था रहने के लिए टेंट बिचाने के लिए प्लास्टिक की शीट और स्लीपिंग बैग गर्म कपड़े काफी दिन तक खराब न होने वाला खाना कैमेरा पेट्रोल रखने के लिए डिब्बे इत्यादी भी थे मैं मुंबई से निकला था महाराष्ट गुजरात और राजस्तन के छोटे बड़े शवरों से होता हुआ दिल्ली पहुचा था मुंबई से दिल्ली तक का 1400 किलोमेटर का रास्ता मैंने तीन दिन में तई किया था मुझे पूरी उम्मित थी कि दिल्ली में मुझे कुछ नया देखने को मिलेगा पर दिल्ली भी मुंबई जैसे ही लगी इतने सालों में मैं ठक चुका था एक ही थरा के शहर देख देखते वही एक जिलसे घर सिमेंट इट, काच और स्टीर के बने हुए थे अब आने वाले दिनों के बारे में सोचकर मैं बहुत उत्सुक था मेरी कलपना थी कि मुझे देखने को मिलेगे दकडी के घर डलवा, छट वाले और बर्फ से ढके घर बिल्कुल वैसे जैसे मैंने किताब में देखी है दिल्ली में फिर सामन भरवा कर मैं आगे बढ़ा दो दिन बाद मनाली पहुँच कर पहाडों की ताजी हवाब के बीज चैन की सासली असली यातरा तो अब शुरू होनी थी जम्मु कश्मिर राज्य के कई मुश्किल रास्तों से होते हुए हमें लद्दा में लेह कतक जाना था मेरा नया घर मैं और मेरी लोनर आगे बढ़े जा रहे थे मुझे सिर्फ भरपेट खाना चाहिए था और रात की थंड से बचने के लिए टेंट मेरे छोटे से नयलोन के टेंट में इतनी ही जगह थी कि सिर्फ मैं सौ सकू रात के समय मेरी मोटर सैकल टेंट के बाहर पहारा देती थी सुब़ की थंडी हवा और चीडियों की चहक से ही रोज आग खुलती थी बच्चो क्या तुम कभी टेंट में रहे हो कहां कैसा अनुहो था मान लो तुम्हें अकेले पहाड पर दो दिन तक एक टेंट में रहना है और हम और तुम अपने साथ केवल दस चीजे ले जा सकते हो उन दस चीजों की सूची बनाओ जो तुम ले जाना चाहोगे तुमने किस-किस तरह के घर देखे है उनके बारे में बताओ चित्र भी बनाओ थंडा रेगिस्तान आखिरकर में और लोनर लेह पहुँच ही गए थे अजब अनुठा था यह इलाका सूखा मतलब और थंडा रेगिस्तान था लदाक में बहुत ही कम बारिश होती है वहादूर दूर तक बर्ष से थढ़के पहाड और सूखा ठंडा मैदान दिखता है था मैंने लेह शहर की एक शांत गली में सफेद पत्थर के सुन्दर मजबूत घरों को देखा था थोड़ा आगे बढ़ा तो कुछ बच्चे जूले जूले यानी स्वागत स्वागत चिलाते हुए मेरा पीछा करने लगे थे वो लोनर को देखकर बहुत हैरान थे सभी मुझे अपने अपने घर ले जाना चाते थे ताशी के घर गैरव ने पताया कि ताशी का जोर चला और वहब मुझे खीच कर अपने घर ले गया था उसका घर दो मनजीला था वहब पत्थरों को काट कर एक के उपर एक रख खर बना था उन पर मिटी और चूने से पताई की हुई थी अंदर से घर छपर जैसा लग रहा था हर तरफ घास घूस फूस पड़ी हुई थी ताशी मुझे लगडी की सीडियों से पहली मजली पर ले गया था उसने बताया कि वह और उसका परिवार उपर की मनजील पर होते थे नीचे की मनजील पर जानवरों के लिए रहने की जगह थी और जरूरत का सामान इखटा करके रखते थे सदी के दिनों में अकसर इनका परिवार भी नीचे पिकी मनजील पर जानवरों के पास ही रहता था नीचे की मनजील में कोई खिड़की भी नई थी चट को मजबूत बनाने के लिए पेडों के मोटे तने इस्तेमाल किये उग हुए थे फिर ताशी मुझे घर की चट पर ले गया आसपास का नजारा तो देखते ही बनता था सभी घरों की चटे समतल थी कही लाल मिर्च सुकने के लिए फैली थी तो कब गही सीता फल और मक्का किसी चट पर धान के धेर लगे थे तो किसी पर उपले सूक रहे थे ताशी ने बताया कि चट उनके घर का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है यहां गर्मियों की तेज धूप में ही बहुत सारी फल सबजी सुखा ली जाती है यह थंडे दिनों में इस्तेमाल होती है जब फल सबजी नहीं मिल पाती है सो चो यह किन महिनों में होता होगा और क्यों वहां खड़ा मैं सोच रहा था कि किस तरह उसके घर का हर हिस्सा एक खास सोच से बनाया गया था बिलकुल वहां के मौसम और लोगों के जरूरत के अनुकुल मुझे यह समझने में देर नहीं लगी कि मोटी मोटी दिवारे लकडी के फर्ष और लकडी की छट ही थंड से बचाते होंगे दुनिया की छोटी पर लोगों का बसेरा अब आगे बढ़ने का समय था तेड़े मेड़े साकरे पहाडी रस्ते से होते हुए मैं बहुत उचाई पर जाता जा रहा था कही सडक तो कही बड़े बड़े पत्थर थे लोणर का तलना चलना मुश्किलों से भरा था अब मैं चांग थाउं इलाके की और बढ़ रहा था लगबख पातजार मीटर की उचाई पर बना यह मैदानी इलाका बिलकुल सुन सुनासान और पधरीला था इतनी उचाई पर सास लेने से भी मुश्किल हो रही थी फिर दिरे दिरे ऐसी हवा से मैं सास लेने की आदत सी पड़ गई थी मैं कई दिन तक यहां मोटर साइकल पर घूमता रहा लेकिन दूर दूर तक कोई भी दिखाई नहीं पड़ता था नहीं कोई पेटरल पंप, मेकेनिक, कुछ नहीं सिर्फ दूर दूर तक फैला मनीला आसमान और पहाडों के बीज बहुत से तलाब कई रातों और कई दिन बीद गए मैं अकेला ही बढ़ रहा था फिर एक दिन अचानक मेरे सामने बड़ा सा हरा मैदान था और उसमें चर्ती भेड बकरिया थोड़ी ही दूरी पर मुझे एक कुछ टेंट दिखाए दिये मैं हैरान था कि इस सुनसान मैदान में इलाके में ये कौन लोग थे और क्या कर रहे थे बच्चो क्या आप जानते हैं कि गौरों को इतनी उजाई पर सास लेने में परिशानी क्यों हो रही थी क्या आप भी कभी इतनी उजाई पर गये हैं और क्या पहाडों पर आपको पिसास लेने में परिशानी हो रही थी चांगपा फिर उसने बताया कि वहाँ मैं मिला नामक ग्याल से उन्हीं से मुझे चांगपा के बारे में पता चला था इतने बड़े इलाके में सिर्फ पाच हजार लोग चांगपा गुमतू लोग थे जो हमेचा एक ही जगा पर नहीं रहते थे अपनी भेड बकरिया के जुन को लेकर पहाडों में हरे मैदानों की स्कोज में खुमते रहते थे इनी चांगपारों से इन्हें अपनी जरुरत का सामना सामान मिल जाता है दूद, मास, टेंट के लिए चमड़ा, स्वेटर और कोट के लिए उन आदी बेड बकरिया ही इनका सबसे बड़ी पूजा थी, पुझी थी जितनी बेड बकरिया उतना ही उचा परिवार, कस्तर, चांगपा खास्तर की बकरिया पालते थे जिनके बालों से दुनिया की मशुहूर पशमीना उन बनती है जितनी थंडी और उची जगह होगी, इन बकरियों के बाल भी उतने ही ज्यादा और नरम होते है इसलिए चांगपा इतने मुश्किल हालत में भी इतनी उचाई पर रहना पसंद करते थे यही है इनकी जिन्दगी मैं मूटर सैकल पर तो अपना थोड़ा ही सामान लाया था लेकिन ये लोग अपना पुरा घर और सामान गोड़े और याक पर लाद कर घुमते हैं निकल पड़ते हैं जहां ठर ना हो वहां कुछ ही देर में ये अपने टेंट गार्ड लेते हैं थे और इनका घर तयार हो जाता था दुनिया में महशूर पश्मीना माना जाता है कि एक पश्मीना शाल में छो स्वेटरों के बराबर गर्मी होती है इतनी गर्म पर मोटे विल्कुल नहीं यह पश्मीना बनता है पहाडी पकरियों की एक खास नसल से जो लगबग 5000 मीटर की उचाई पर रह सकती है यहां सर्दियों में तापमान 60 सेंटीग्रेट से भी बहुत कम माइनस 40 डिगरी सेंटीग्रेट तक चला जाता है इतनी सर्दि से बचने के लिए बकरियों के शरीट पर बहुत ही बारिक और नरम बाल उख आते हैं जो गर्मियों में जड़ जाते हैं यह बाल बहुत ही पतले होते हैं इतने पतले कि बकरी के छो बाल मिलाकर तुम्हारे सीर के एक बाल की मुटाई के बराबर होंगे इसलिए पश्मीना शालों को मशीनों द्वारा नहीं बुना जा सकता इतनी बुनाई हातों से करने के लिए खास बनकर होते है अगर एक बुन कर 250 घंटे बुनाई करे तब जाकर एक साधारन पश्मीना शॉल तयार होती है इतनी मेहनत सोचो अगर डिजाइन वाली शॉल बुननी हो तो कितने दिल लगेंगे आपका स्वागत है कहते हुए नाम ग्याल मुझे बहुत बड़े टिकोने टेंट में ले गया था यह अपने टेंटों को रेपो कहते थे याक के बालों से बुनाई करके चांगपा पटिया बनाते थे जिने सिल कर जोड लेते थे यह बहुत मजबूत होती है और गर्मी मैंने देखा कि यह पटिया नौ इंडियोस के सहारे जमीन से बांदी थी टेंट लगाने से पहले जमीन में दो फूट गहरा गड़ा खोते हैं फिर गड़े के आसपास ही उची जमीन पर टेंट लगाते हैं थे टेंट में गुसने पर मैंने पाया कि वह खूप उचा था और मैं आराम से सीधा ख़ड़ा हो सकता था अपने टेंट में मैं ऐसा नहीं कर पाता था रेबो अंदर से मेरे मुंबई वाले फ्लैट के एक कमरे जितना बड़ा था दो लकड़ी के बड़े डंडो के सहारे ख़ड़ा था रेबो की बीचों बीच एक खूला छेट था जहां से चूले का धुवा बाहर जा सकता था नामग्याल ने बताया कि इनके टेंट का डिजाइन एक हजार साल से भी पुराना था इससे टेंट में रहने वाले चांकपा ठंड से बचे रहते थे ठंड भी कैसी सर्दियों में यहां अतकत अपमान शुन्य से कई डिगरी नीचे चला जाता था और हावा भी बहुत तेच चलती थी रेबो के पास ही भेड भकरियों को रखने के लिए जगह बनी थी इसे चांकपा लेखा कहते है लेखा की दिवारे पत्थरों और चिटानों को एक दूसरी पर रख कर बनाते थे हर परिवार अपने जानवरों को जून पर पहचान के लिए खास निशान बनाता था रोज सुब़ जून को लेखा से बाहर निकाल कर गिन कर चराने ले जाते थे और ये काम औरतों और जवान नड़कियों का रोज का काम होता था बच्चो चांगपा लोगों की जिन्दिगी पूरीक तरहों से इन जानवरों से जूड़ी थी क्या कोई जानवर तुमारी जिन्दिगी का हिस्सा है जैसे तुमारा कोई पालतो जानवर या खेती में इस्तिमाल की गए जानवर आदी पाच उदारन देकर बताईए कि जानवर अपनी जिन्दिगी से कैसे जुड़े हुए है बताईए कि क्या भेड़ बकरियों को अपने बाल की जरुरत नहीं होती ऐसी जगर के नाम बताए जहां तापमान शुन्द डिगरी सेल्चियस से भी कम हो जाता है ऐसी खबरे हमें कब सुनने में मिल आती है श्री नगर की और मैंने कुछ दिन इन लोगों के साथ बिताये थे न चाते हुए भी आगे तो बढ़ना ही था लेह से वापसी की यातरा मुझे इस अनोकी इलाके से दूर एक दूसरी ही दुनिया में ले जाने वाली थी लेह से वापसी वापिस आते समय मैंने श्री नगर की और का रास्ता पकड़ा था मैं कारगिल से होता हुआ फिर श्री नगर पहुचा था रास्ते में मैंने कई तरह के घर और अद्बूत इमारते देखी थी फिर कुछ दिन में श्री नगर में रहा वहां के अलग घरों को देख कर मैं हैरान था उन घरों ने मेरा दिल ही जीट लिया कोई पहाड पर तो कोई पानी पर तरह तरह के घरों में लोग रहते थे उन घरों के मैंने कई फोटो कीजे ये फोटो तुम भी देखो अपने सफर की शुरुआत पर निकलने से पहले मैंने कभी सोचा भी ने था कि एक ही राज्य में मुझे इतनी तरह के घर और लोगों के रहन सहन के तरीके देखने को मिलेंगे लेहम में एक अनुभव था दुनिया की चोटी पर रहने का और श्री नगर में अनुभव था पानी पर रहने का इस इलाकों में घर भी ऐसे खास थे जो वहाँ के मौसम के अनुकूल थे वापसी का समय फिर आगे बढ़ने का समय आया आ गया था इस बार जम्मु शहर से होते हुए जाना था अब फिर वैसे ही घर देखे जिने देखकर मैं पड़ा हुआ हूँ वही सिमेंट, इट, काच और स्टील इस बारे में कोई दो राय नहीं की ये मजबूत और टिकाओ है पर इन में उन घरों जैसी खासियत नहीं थी जो मैंने खुश किस्मती से लेह और निश्री नगर में देखे थे फिर से उतना ही लंबा वापसी का सफर करके मैं और लोनर मुंबई पोचने ही वाले थे मुंबई शहर की बीट भाड़ वाली सडकों पर लोनर वापसी नहीं आना चाह रहा था रही थी, मेरा मन भी भारी हो रहा था पर अंदर से दिल में एक खुशी थी था और यह अंत थोड़ी थोड़े ही है मैं और मेरी मोटर साइकल फिर जब इस शहर से उप जाएंगे तो निकल पड़ेंगे एक नए सफर बग बच्चों जमू काश्मीर में अलग-अलग तरह के घर होते हैं जो की लोगों की और मौसम के हिसाब से बनाये जाते हैं ऐसे ही आप कुछ दिये गए चितर में भी देख सकते हैं और बच्चों दिये गए चितरों में आप श्रीनगर के घरों को भी देख सकते हैं बच्चों क्या आपके इलाके में भी अलग-अलग प्रकार के घर है अगर है तो वह किस चीज से बने हुए है और क्या आपके घर में कुछ खास बात है जैसे बड़ा बरामदा या डलवा च्छत चलिए बचों अब दिये गए चितरमें देखिए यह लकडी और मिट्टी के घर वे घर के घर है जिसमें सर्दिया में कोई नहीं रहता बस गर्मियों में बक्री चराने वाले लोग यहां रहते है और बक्रियों को उच्छाई पर चराने ले जाते है चलिए बच्चो अब इस पार्ट के कुछ प्रशन देखते हैं बहला गवरो जानी ने अपनी मोटर साइकल का क्या नाम बताया था दूसरा मुंबाई से देली तक का रास्ता कितने किलोमेटर का था और गवरो ने यह कितने दिन में तय किया था दूसरा ताशी का घर कैसे बना हुआ था चौदा गवरो को रेबो को अंदर से देख कर क्या कहा था पाजवा श्री नगर में लोग कहां पर बने घरों में रहते थे चलिए बच्चो प्रशनों के उपर दिये गए प्रशनों के उत्तर देखते है पहला गवरो जानी अपनी मोटरे साइकल को लोनर कहते थे दूसरा मुंबाई से दिली तक का 1400 किलोमिटर का रास्ता उन्होंने तीन दिन में तय किया था तीसरा वह पत्थरों को काट कर एक के उपर एक रख कर बना था उन पर मिट्टी और चूने से पुताई की हुई थी अंदर से घर छप्पर जैसा लग रहा था हर तरफ घास पूस पड़ी हुई थी चौदार रेबो अंदर से मेरे मुंबई वाले फ्लैट के एक कमरे जितना बड़ा था पाजवा कोई पहाड पर तो कोई पानी पर तरह तरह के घर में लोग रहते थे तो बच्चो हमारा आज का पार्ट यही पर समाप्त होता है आशा करती हूँ कि आपको खूब मजाया होगा अगली कक्षा में मिलते हैं एक नए पार्ट के साथ धन्यवाद